नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में देखने वाले एक छोटे से स्मॉल कैप कंपनी के बारे में, जिसके लिए आज का दिन बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट था। क्यों इंपॉर्टेंट था? कंपनी पेश करने वाली थी अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट, उसके साथ कंपनी अनाउंसमेंट करने वाली थी डिविडेंड का। तो बहुत ही अच्छा डिविडेंड है। तो कितने रुपए का डिविडेंड है, उसका रिकॉर्ड डेट क्या है, पूरे डिटेल में जाने वाले। तो कंपनी का नाम क्या है? कंपनी का नाम है Gravita India Ltd. प्राइस है लगभग पाँच सौ आठ रुपये के आसपास। अब तक के जो रिटर्न दे एक हज़ार परसेंट से ज़्यादा शानदार रिटर्न दे। कंपनी ने बहुत ही शानदार रिटर्न दे। तो इस वीडियो में देखने वाले क्वार्टर फोर के रिजल्ट, उसके साथ जो डिविडेंड का अमाउंट क्या है, उसके बाद स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने का रिस्क है, कंपनी करती क्या है, पूरा फुल एनालिसिस करने वाले। लेकिन वीडियो के स्टार्ट में बताना चाहूँगा, जो भी स्टॉक ले रहे तो खुद का स्टडी ज़रूर कीजिए। जो Gravita India Ltd जो कंपनी है, एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, जैसे कि प्लास्टिक, मेटल्स, इनको बनाने का कंपनी काम करते। तो ठीक ठाक बिजनेस है, इतना भी कुछ खास बिजनेस नहीं। ये तो हो गया कंपनी के बिजनेस के बारे में। तो आप तो देख लेते हैं जैसे कि कंपनी ने जो क्यू फोर यानी क्वार्टर फोर के जो रिजल्ट डिक्लेयर किए थे, उसमें क्या हुआ है, कंपनी को प्रॉफिट हुआ है या फिर लॉस हुआ है, तो वो पूरे डिटेल में देने वाले। उसके बाद डिविडेंड का अमाउंट जानेंगे। तो हम लोग आ गए बीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। तो जैसे कि आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ पे तीन डॉक्यूमेंट अपलोड किए गए फर्स्ट मे को। तो तीनों डॉक्यूमेंट आप लोग भी वहाँ पे जाके आराम से पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते क्वार्टर फोर के रिजल्ट के साथ। तो जो पहला कॉलम दिख रहा है वो है इस बार का क्वार्टर फोर का रिजल्ट। जो मिडल कॉलम दिख रहा है यानी कि सेकंड कॉलम है प्रीवियस क्वार्टर का यानी कि क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है। और जो लास्ट कॉलम दिख रहा है वो है प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर का रिजल्ट। तो क्वार्टर टू क्वार्टर और ईयर टू ईयर कंपैरिजन कर लेते हैं। जो भी आंकड़े आप लोगों को यहाँ पे दिख रहे वो यहाँ पे करोड़ में, मतलब बहुत बड़े बड़े आंकड़े। तो जैसे कि यहाँ पे सबसे पहले देख लेते हैं कंपनी का बिजनेस कितना हुआ है यानी कि टोटल इनकम कितना हुआ है। टोटल इनकम मतलब होता क्या है, जैसे कि आपने कितना यहाँ पे प्रोडक्ट्स बेचे उसमें से कितना प्राइस आपको मिला है। तो जैसे कि जो पहला इस क्वार्टर का हुआ है लगभग यहाँ पे सेवन सेवन टू के आसपास है, मतलब सात सौ सत्तर करोड़ के आसपास कंपनी ने टोटल इनकम किया है। लास्ट क्वार्टर में कितना होता है सेवन नाइन्टी थ्री था और लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर में था सिक्स सिक्स फाइव। तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं टोटल इनकम में क्वार्टर टू क्वार्टर थोड़ी बहुत यहाँ पे गिरावट आ चुकी है, लेकिन ईयर टू ईयर बहुत ही बड़ी जंप आ चुकी है। तो ठीक ठाक बोल सकते हैं टोटल इनकम। नेक्स्ट पैरामीटर है खर्चे कितने के। सिर्फ टोटल इनकम देख के नहीं चलेगा, खर्चे भी देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर ऐसा होता है फॉर द एग्जांपल कोई कंपनी बिजनेस तो बहुत ही शानदार करे, लेकिन उनके खर्चे इतने होते हैं कि खर्चे माइनस करने के बाद उनके हाथ में कुछ पैसा बचता नहीं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो जैसे कि इस बार कंपनी ने खर्चे के सात सौ दो करोड़, लास्ट क्वार्टर में लगभग सेवन थर्टी फाइव के आसपास था और लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर में था लगभग छः सौ सोलह। तो आप लोग चेक कर सकते हैं क्वार्टर टू क्वार्टर कंपनी के खर्चे थोड़े बहुत कम हुए, लेकिन ईयर टू ईयर कंपनी के खर्चे बढ़ गए।
ठीक ठाक बोल सकते हैं। अभी तक का जो रिजल्ट देखा है न्यूट्रल रिजल्ट है, इतना भी कुछ खास नज़र नहीं आ रहा। नेक्स्ट पैरामीटर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यानी कि कंपनी का एनपी, यानी कि कंपनी का नेट प्रॉफिट। मतलब क्या होता है, सब कुछ खर्चे निकालने के बाद, गवर्नमेंट को टैक्स देने के बाद कंपनी के हाथ में कितना पैसा बच रहा है, तो यानी कि टोटल नेट प्रॉफिट रहता है। जैसे कि पढ़ सकते हैं total comprehensive income for the period है, इस बार हुआ है 52 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। लास्ट क्वार्टर में 68 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ था और लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर में था 41 करोड़ का नेट प्रॉफिट। तो आप लोग चेक कर सकते हैं यहाँ पे कंपनी का क्वार्टर टू क्वार्टर जो यहाँ पे नेट प्रॉफिट है गिर गए, लेकिन ईयर टू ईयर देखा जाए तो कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ गए। एक न्यूट्रल रिजल्ट बोल सकते हैं, इतने भी कुछ खास रिजल्ट नहीं है क्योंकि क्वार्टर टू क्वार्टर गिरावट है और यहाँ पे ईयर टू ईयर यहाँ पे जंप दिख रहे हैं। ये तो हो गया टोटल इनकम के बारे में। नेक्स्ट पैरामीटर है यहाँ पे कंपनी ने डिविडेंड कितना दिया है, यानी कि अपने शेयरहोल्डर को खुश किया है कि नहीं देख लेते हैं। जैसे कि इस बार कंपनी ने डिविडेंड अनाउंसमेंट किया है 4.35 पैसा, यानी कि लगभग साढ़े चार रुपये के आसपास कंपनी ने फाइनल डिविडेंड बांटा है। तो अभी तक इसका रिकॉर्ड डेट अनाउंसमेंट हुआ नहीं, आने वाले समय में इसका रिकॉर्ड डेट अनाउंसमेंट हो सकता है। उसके बाद आप लोगों को पता रहेगा, पता चलेगा कि इसका रिकॉर्ड डेट क्या है। तो देखा जाए तो ठीक ठाक डिविडेंड भी दिया है और रिजल्ट भी ठीक ठाक है, इतने भी कुछ मुझे खास रिजल्ट नहीं लगे। लेकिन जैसे कल बाजार ओपन होगा तो यहाँ पे मार्केट को कैसे रिजल्ट देखते हैं वो भी देखना बहुत ही इंटरेस्टेड रहेगा, क्योंकि कुछ लोगों को यहाँ पे रिजल्ट अच्छे लगेंगे क्योंकि कंपनी का क्वार्टर टू क्वार्टर थोड़ी बहुत गिरावट तो दिख रही है, लेकिन ईयर टू ईयर अच्छा परफॉर्मेंस दिख रहा है। लेकिन कुछ लोगों को खराब लग सकते हैं, इसके से मे बी स्टॉक गिर भी सकता है। ये तो कल के दिन पता चलेगा कि कितने लोगों को अच्छा लगा है। अगर बहुत सारे लोगों को अच्छा लगेगा क्वार्टर फोर का रिजल्ट तो मे भी यहाँ पे जंप भी आ सकते हैं कल के दिन में। ये तो था आज का वीडियो यहाँ पे छोटे से कंपनी के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।